जिराफ और शेर की कहानी उनका मन भी पेड के पत्ते खाने का हुआ लेकिन उनकी उचाय जिराफ जैसी नहीं थी नहीं उनकी गर्दन लंबी थी इसलिए वे जिराफ के पास जाकर बोले जिराफ भाय थोड़े पत्ते हमें भी दे दो हम भी जरा इन पत्तों को चक कर देखें घमंडी जिराफ उन्हें दुदकारते हुए बोला तुम्हें पेड के पत्ते खाने हैं तो खुद तोड़ लो मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ जो तुम्हें पेड से पत्ते तोड़ तोड़ कर खिलाऊं जिराफ की बात सुनकर जंगली भैसो को बड़ा बुरा लगा वे जिराफ से बोले हम तो तुमसे निवेदन कर रहे थे जंगल के जानवरों को मिल जूल कर रहना चाहिए और एक दूसरे की मदद करनी चाहिए ज्यान मत बगारो चलो भागो यहां से जिराफ ने गुसे में कहा और पेड के पत्ते खाने लगा तीनों जंगली भैसे नीचे मैदान की घास चरने लगे तब ही अचानक वहां एक शेर आ गया वह दिन भर से भूखा था और बड़े शिकार की तलाश में था उसने जब जिराफ को देखा तो सोचा आज इस जिराफ का ही शिकार करूंगा और पेड भर कर इसका मास खाऊंगा वह जिराफ की तरफ बढ़ने लगा पास की घास चर रहे जंगली भैसो ने जब शेर को देखा तो भाग कर एक गुफा में चुप गए पेड के पत्ते खाते जिराफ का ध्यान शेर की तरफ नहीं था जब शेर जिराफ के पास पहुँचा और जोर से दहारा तब जिराफ ने उसकी तरफ देखा डर के मारे उसकी घिगगी बंद गई वह मदद की गुहार लगाने लगा पास ही गुफा में चुपे जंगली भैसो ने उसकी गुहार सुनी एक भैसा बोला इस धमंडी जिराफ का यही अंजाम होना चाहिए दूसरा भैसा बोला बिल्कुल सही इसने हमें खाने को पत्ते नहीं दिये थे उनकी बात सुनकर तीसरा भैसा बोला नहीं भायो हमें उसकी सहायता करनी चाहिए हम सब मिलजूल कर रहेंगे तभी किसी बड़ी मुसीबत का सामना कर पाएंगे दोनों भैसों को तीसरे भैसे की बात समझ में आ गई तीनों ने जिराफ की सहायता करने का फैसला किया और बुफा से बाहर निकल कर शेर की तरफ बढ़ने लगे शेर के पास पहुँचकर उन्होंने उससे ललका रा हिम्मत है तो हम तीनों का सामना कर सामने तीन बलशाली जंगली भैसे देखकर शेर दर गया और वहां से भाग गया जिराफ की जान में जान आई उसका घहमंड तूट चुका था वो अपने व्यवहार पर पच्चताने लगा और भैसो से खशमा मांगने लगा भैसो ने उसे खशमा कर दिया उस दिन के बाद से वे सब मिल जूल कर रहने लगे इससे हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी घहमंड नहीं करना चाहिए और एक दूसरे के सहयोग से रहना चाहिए और एक दूसरे की मदद करनी चाहिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो कृपया इस वीडियो को लाइक और शेर करें और इस तरह के और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद